नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों। शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। बढ़ते हैं पहली अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारत के पास मौजूद दो विमान वाहक पोत INS विक्रमादित्य और आईएनएस विक्रांत, और अब कहा जा रहा है कि तीसरा जो INS Vishal है वो 2030 से बनना शुरू किया जाएगा। दरअसल भारतीय नौसेना का जो विमान वाहक पोत INS विक्रमादित्य है वो मरम्मत के बाद समुद्री परीक्षण कर रहा है। भारतीय नौसेना के अधिकारियों ने कहा कि विमान वाहक पोत के परीक्षण अब जल्द ही पूरे हो जाएंगे और फिर ये अपनी ऑपरेशनल भूमिका को निभाएगा। यानी कि दोस्तों, बात साफ हो चुकी है कि भारत अब तीसरे विमान वाहक पोत INS Vishal पर पूरी तरीके से ध्यान केंद्रित कर रहा है, जो कि वर्तमान और भविष्य की बेहद सख्त जरूरत बनती जा रही है, क्योंकि INS विक्रमादित्य का हाल बेहाल ही है। चाहे उसको रिफिट भी कर लो, लेकिन वो बिल्कुल भी अब उतने भरोसे लायक नहीं है। इसीलिए तीसरे एयरक्राफ्ट कैरियर पर अब ध्यान केंद्रित कर दिया गया है। बढ़ते अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, सागर डिफेंस इंजीनियरिंग और एज ग्रुप ने एक एग्रीमेंट पर साइन किया है, जिसके तहत दोनों ही मिलकर 12.8 मीटर की अनमैन्ड सरफेस वेसल का निर्माण करेंगे और इसका इस्तेमाल सूचना से संबंधित यानी कि इंफॉर्मेशन रिलेटेड ड्यूटीज के लिए भी कॉन्फ़िगर किया जा सकता है। साथ ही साथ इसका इस्तेमाल mine counter measures, anti submarine warfare, इसके अलावा intelligence surveillance and reconnaissance mission आदि में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। दरअसल Edge group Sagar defence engineering को ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी भी देगा, जिसके तहत सागर डिफेंस 120 अनमैन्ड सरफेस वेसल्स को तैयार करेगा, जिसमें कि प्रपल्सन सिस्टम भी होगा। इसके अलावा इसकी स्पीड 55 नॉट की होगी और इसमें 12.7 एम एम यानी कि 12.7 mm gun with remote weapon station के साथ होगी। और यही नहीं, इसके ऑनबोर्ड में मिशन सेंसर सिस्टम्स और कैमरा और कई तरीके के इक्विपमेंट्स भी जुड़े होंगे। बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, director general of aeronautical development agency ने कहा कि twin engine deck based fighter jet, जिसे कि भारतीय नौसेना के लिए बनाया जा रहा है, वो फोर्थ जनरेशन का एयरक्राफ्ट नहीं होगा, बल्कि ये fifth generation minus fighter jet होगा। आपको बता दें कि फिफ्थ जनरेशन माइनस जो टर्म है उसे chief of staff US arm forces ने ये नाम दिया है, जो कि एक नए लाइट वेट एयरक्राफ्ट के लिए होता है, जिसमें कि एफ थर्टी फाइव की कुछ तकनीकें होती है और ये एफ सोलह को रिप्लेस करेंगे। भारतीय नौसेना TEDBF के फिफ्थ जनरेशन माइनस स्टैंडर्ड को लेगी। इसके अलावा 55 TEDBF का ऑर्डर वो बाद में देंगी, जो कि फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट के रूप में क्लासिफाइड यानी कि वर्गीकृत किए जाएंगे। बढ़ते अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, हाल ही में एविएशन वॉल की तरफ से एक फुटेज जारी किया गया है, जिसमें कि एफओसी स्टैंडर्ड के तेजस मार्क वन एयरक्राफ्ट दिखाया गया है, जो कि Tejas mark one A programme के लिए टेस्ट बेड है और इसने अपनी उड़ान भरी है। दोस्तों, आपको बता दें कि Tejas mark one A test bed ने अपनी पहली फ्लाइट 2022 में की थी और Tejas mark one A test bed पर नया रडार वार्निंग रिसीवर दिखाई दिया है, जिसे कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने बनाया। इसके अलावा इसमें कई तरीके के सेंसर्स हैं और इसमें अपग्रेडेड उत्तम रडार जो कि 912 ट्रांसमिट रिसीव मॉड्यूल्स के साथ है, वो भी इंटीग्रेट किया गया है। दरअसल भारतीय वायुसेना के प्रमुख ने कहा भी है कि तेजस मार्क वन ए का जो इंडक्शन है वो 2024 से शुरू हो जाएगा।
बढ़ते अगली अपडेट की तरफ। दोस्तों, गरुड़ा एरोस्पेस ने कहा है कि उनके द्वारा बनाए जा रहे वज्रा यूएवी का जो मुख्य काम है यानी कि प्राइमरी रोल है वो सर्विलांस करने के लिए होगा, लेकिन वज्रा यूएवी का एक हथियारबंद संस्करण भी होगा जिसमें कि इसका इंटरनल वेपन भी होगा और इसे तब तैयार किया जाएगा जब इंडियन एयरफोर्स इसके लिए बातचीत करेगी। आपको बता दें कि फिलहाल तो वज्रा यूएवी का विंड टनल मॉडल सिमुलेशन चल रहा है और इसके जो परिणाम है वो काफी अच्छे भी आए हैं और कंपनी का कहना है कि वो वज्रा की पहली फ्लाइट इस साल सितंबर 2023 में करेगी और पहला प्रोटोटाइप तो बैटरी के साथ ऑपरेट होगा, लेकिन जो बाद का प्रोटोटाइप है उसका जो उत्पादन है उसमें टर्बोजेट इंजन लगाया जाएगा जिसे कि HAL के द्वारा बनाया गया है। बढ़ते अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, यूरोपियन यूनियन के देश अब एक स्ट्रेटेजिक हैवी ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट को बनाने के लिए काम कर रहे हैं जिसे कि 2026 से बनाया जाएगा। और यूरोपियन यूनियन के देशों का कहना है कि वो जो उनके दोस्ताना देश हैं यानी कि फ्रेंडली कंट्रीज हैं, उन्हें इस प्रोग्राम के लिए वो अप्रोच भी करेंगे, जिसमें कि भारत एक प्रमुख देश है जो कि रशियन हैवी क्लास के ट्रांसपोर्टर्स का इस्तेमाल करता है। आपको बता दें कि स्ट्रेटेजिक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट बड़ा होगा एयरबस ए फोर हंड्रेड एम एटलस से और इस प्रोग्राम के लिए जो फ्रेंडली कंट्रीज हैं यानी कि दोस्ताना देश हैं वो संयुक्त रूप से मेंबर के तौर पर या फिर कस्टमर के रूप में इसे ज्वाइन कर सकते हैं। बढ़ते अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने इजरायली एरोस्पेस इंडस्ट्री के साथ एक एमओयू साइन किया है जो कि एक जॉइंट वेंचर के लिए है और इसका हेडक्वार्टर भारत की राजधानी दिल्ली में होगा, जिसमें कि एमआरसैम एयर डिफेंस सिस्टम का long time life cycle support और सर्विसेज की जाएगी, वो भी भारत में। साथ ही टेक्निकल और मेंटेनेंस सपोर्ट भी भारतीय आर्म फोर्सेस को दिया जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, यूनाइटेड किंगडम के रॉयल फोर्स के वार्डिंगटन एयरफोर्स बेस में एक्सरसाइज कोबरा वॉरियर में भाग लेने के लिए 145 यानी कि 145 वायु योद्धाओं वाली एक भारतीय वायुसेना की टुकड़ी यूनाइटेड किंगडम पहुंची है। यह अभ्यास 6 मार्च से 24 मार्च तक चलेगा। बता दें कि अभ्यास कोबरा वॉरियर एक बहुपक्षीय युद्ध अभ्यास है जिसमें कि फिनलैंड, स्वीडन, दक्षिण अफ्रीका, संयुक्त राज्य अमेरिका और सिंगापुर की वायुसेनाएं भी रॉयल एयरफोर्स और इंडियन एयरफोर्स के साथ भाग लेंगी। बता दें कि इंडियन एयरफोर्स ने इस एक्सरसाइज के लिए अपने 5 मिराज 2000 लड़ाकू विमानों को, इसके अलावा दो सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर 3 और एक I L अठहत्तर मिड एयर रिफ्यूलर विमान को यहाँ भेजा है। और इस अभ्यास का मकसद है एक दूसरे के अनुभवों को साझा करना। बढ़ते अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, इजराइल के डिफेंस टेक्नोलॉजी का लोहा दुनिया मानती है और अब इजराइल ने एक ऐसा टैंक भी तैयार कर लिया है जो कि यूरोप और अमेरिका पर भी भारी पड़ने वाला है। आपको बता दें कि इजराइल का ये नया टैंक पुराने पड़ चुके हथियारों पर भी भारी पड़ेगा। दोस्तों, इस नए इजरायली टैंक का नाम है मर्कावा। बता दें कि इस टैंक में ऐसे मॉडर्न और इंटीग्रेटेड हथियार हैं जिसकी वजह से ये दुश्मनों पर भारी पड़ेगा। साथ ही इसकी ऑपरेशनल क्षमता और इसका 360 डिग्री का एक्टिव डिफेंस सिस्टम काफी ताकतवर है। इन खूबियों की वजह से इजरायली टैंक अपने प्रतिद्वंदियों से काफी आगे है। यहां तक कि ये रूस के नए टी फोर्टीन अमार्टा टैंक से भी आगे है। इस टैंक में 120 एम एम की बोर गन लगी है जिसे इजरायली मिलिट्री इंडस्ट्रीज ने तैयार किया है। इस बंदूक की मदद से ऊंचाई से आने वाले हथियारों को भी ढेर किया जा सकता है। साथ ही 4000 मीटर तक रक्षा करने वाला कवच भी इसमें दिया गया है।
और इसका जो दूसरा सबसे ताकतवर हथियार है वो है 7.62 mm की मशीन गन और एक 7.62 mm की जो मशीन गन है वो इसके दाएं तरफ फिट की गई है। नया merkava 5, इसमें डे नाइट कैमरा लगा है। इस वजह से ये टैंक हर सेकंड चारों ओर 360 डिग्री का नजारा पेश करता है। टैंक के कमांडर के पास एक डिजिटल हेलमेट होगा जिससे कि उसे वॉर जोन का थ्री डी व्यू मिल जाएगा। साथ ही सभी आंकड़ों को वो इकट्ठा कर सकता है ताकि युद्ध को सफलतापूर्वक पूरा किया जा सके। यह हेलमेट टारगेट के बारे में सारी जानकारियां मुहैया कराता है। इस टैंक में कई नए सेंसर्स शामिल किए गए हैं। इन सेंसर्स की वजह से टैंक पूरी ताकत के साथ अपने टारगेट को निशाना बना सकता है। साथ ही इसमें इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर इक्विपमेंट्स भी जोड़े गए हैं। दोस्तों, अमेरिका की तरफ से एक बड़ी चेतावनी दी गई है रशियन हथियारों को लेकर। लेकिन यहाँ पर मैं एक बात आपको बताना चाहूंगा कि अमेरिका की इंटेंशन पूरी तरीके से साफ है कि वो भारत को रशिया से दूर करना चाहता है। लेकिन अमेरिका की तरफ से जो चेतावनी दी गई है उसमें साफ तौर पर एक बड़ी बात सामने आई है और ये बात है चीनी उपकरणों को लेकर, यानी कि जो चीनी कंपोनेंट्स है उन्हें लेकर बात सामने आई है। दरअसल अमेरिका की तरफ से ये बात कही गई है कि हम नहीं चाहते हैं कि ऐसी नौबत आए कि रूस भारत को ऐसी टेक्नोलॉजी दे जिसमें चीनी उपकरण लगे हों। साफ तौर पर ये अमेरिका का कहना है। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि एक खबर कुछ टाइम पहले आई थी जिसमें कि अमेरिका के एफ थर्टी फाइव में जो एक मैग्नेट है उसे चाइना की कंपनी ने तैयार किया है, जिसके बाद अमेरिका के जो ये एफ थर्टी फाइव विमान थे उन्हें कुछ टाइम के लिए ग्राउंड कर दिया गया था और उस पूरे उपकरण की फिर से जांच की गई और उन्हें बदला गया। ऐसे में अमेरिका की तरफ से ये बात जो सामने आई है उसमें गलत तो नहीं हो सकता है, क्योंकि हो सकता है कि रशियन हथियारों पर कुछ चीनी पुर्जे लगे हों और इसका फायदा चाइना उठा सकता है। इससे चीन को भारतीय रक्षा प्रणालियों और भारत में इस्तेमाल हो रहे अमेरिकी हार्डवेयर के बारे में जानकारी मिल सकती है, क्योंकि चीन आपको मालूम ही है कि जिस तरीके से जासूसी कर रहा है, चाहे वो गुब्बारे के माध्यम से कर रहा है या फिर वो अपने स्पाई वेसल के जरिए जासूसी करने की कोशिश कर रहा है, चाइना पूरी तरीके से अब जानकारी चुराने की कोशिश कर रहा है। दरअसल अमेरिकी डेमोक्रेट सांसद राजा कृष्णमूर्ति ने एक इंटरव्यू जारी किया, उसमें कहा कि हमारी सामूहिक सुरक्षा के लिए संवेदनशील टेक्नोलॉजी के संबंध में अमेरिका और भारत की सरकारों के बीच शायद विस्तार से चर्चा हो रही है और ये होनी भी चाहिए। उन्होंने बताया कि वे रूस के साथ भारत के ऐतिहासिक संबंधों को भी समझते हैं, लेकिन समय के साथ अमेरिकी सुरक्षा उपकरणों का जो सबसे अहम स्रोत है वो भारत तक पहुंच सकता है। ऐसे में भारत की रूस पर निर्भरता भी कम होने लगेगी। साथ ही अमेरिकी सांसद ने कहा कि उनकी जो समिति है उसका मकसद चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के द्वारा प्रस्तुत आर्थिक टेक्नोलॉजी और राष्ट्रीय सुरक्षा चुनौती की जांच करना और उस पर रिपोर्ट देना है। ऐसे में दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि सीधी बात है, अमेरिका यहाँ पर कुछ गलत नहीं बोल रहा है। अमेरिका जानता है कि चाइना किस तरीके से और कितनी हरकतें कर सकता है और दुनिया में अब चाइना के बारे में पता चल चुका है कि चीन खुफिया जानकारी जुटाने में नंबर वन पर आ चुका है। और यही नहीं, इसके अलावा दोस्तों चाइना कई देशों में, खास करके यूरोपीय देशों में अपने पुलिस स्टेशन तक भी खोल चुका है, जो कि स्पेशली जासूसी करने के लिए तैयार किए गए हैं। और यही नहीं, बीच में तो खबरें ये भी आई थी कि उसने पश्चिमी पायलटों को भी अपने यहाँ भर्ती करना शुरू कर दिया है, जो कि उनके यानी कि चीनी पायलटों को ट्रेनिंग देंगे। यानी कि पैसा फेंक कर चाइना हर चीज़ को खरीदना चाहता है। ऐसे में ये भारत के लिए बहुत ही सतर्कता का विषय बन गया है और भारत को अब हर चीज़ की जांच करनी चाहिए कि भाई रूसी हार्डवेयर में कहीं चाइना के उपकरण ना लगे हों। आपको क्या लगता है इस बारे में दोस्तों? कहीं ना कहीं हो तो सकता है, लेकिन पूरी तरीके से कहा नहीं जा सकता, क्योंकि रूस की जो स्थिति है वो ख़राब हो चुकी है और ऐसे में रशिया कुछ भी कर सकता है। फिलहाल आपको क्या लगता है, अपनी राय हमें ज़रूर दीजिएगा। तो फिलहाल के लिए ये थे अभी तक के टॉप defense updates. वीडियो के संबंध में कोई प्रश्न, जवाब, आपको कोई सवाल है comment सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूं नई जानकारी के साथ, चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।